इंदरगर ब्रेकिंग नियूज से राज धाली समाचर जिला ब्योरो चीफ संजीव रिचारिया की रिपोर्ट करता है कि आपने अपना मुलिश मैं हमें दिया है कि अब लोग निकले थे सामाजिक तुरिष्टे होते उन्हें निभाने के रहे हैं कि अबाम जो तो जत्रीजियां देखने में आई हैं कि अच्छे सरकार मुझली है तो आम आदमी न्याय के लिए भटा करा है जी अपराद बढ़ते जा रहे हैं और प्रदेस में ही देखा गया है कि लॉक डाउन के समय पर जब हर चीज बंद थी तो सराव का अवैद कारोबार किस तरीके से किया गया मजदूरों को घर पहुचाने की बजाए उनकी विवस्ता करने की बजाए इस तरह से सरकार ने उन मजदूरों के साथ चल किया उन्हें परसान होने के लिए मजबूर किया उनके हाल पे छोड़ दिया तमाम रोज खबरे आती रही हैं आप लोगों के माध्यम से कि हजारों लाखों मजदूर सड़कों पर हजारों हजार किलो मिटर पैदल चलने के लिए मजबूर हो बच्चों के साथ कि परिस्थितियों में वो अपने काम की जगह से अपने गाउं तक गए हैं इसका एक इस युग में तो किसी नहीं देखा होगा जो इस लॉल्हों सांके हमें होने के साथ हम शाधारन विप्ती कि जहां लोगों की भावनाएं हैं लिष्टे हैं हर जगे वोट का रिष्टा नहीं होता है कुछ जगे मानवता कर रिष्टा भी होता और प्रेम का रिस्था भी सरकार में जिस तरह से हां कुछ रहे हैं कीचे जरी तरह करेवों के सर से वहन बहुत निंदनी आज उसी क्रम में हम अपने लोगों से मिलने के लिए हैं अपने साथियों से मिलने के लिए हैं कि यहां क्या हाल है यहां लोगों के चूले कैसे जल रहे हैं यहां लोगों की समस्याएं क्या हैं उसको देखने के हिसाब शाय हैं चोकि पाइटी में होने के नाते रा कि गुहार को लेकर जाने की तैयारी में लगे हो इसे चनाव के लिए आपकी क्या रणनीती गएगी वप चुनाव में तेकि अभी हमारे तो कोई रणनीती नहीं, रणनीती तो बनाएंगे हमारे शीर्ष के नेता, हम लोग सिपाही हैं, हमारा कम है, जंग के मैदान में, अप उसकी हम तैयारी कर रहे हैं उसकी हम मैंने आपसे पहले भी कहा बातों बातों में कि पहले हम मिट्टी को फरक लें कि कॉन सा वीजब वोया जाए तो जब तक आचार सहिता नहीं लिए जब तक इसके तो सामान में नहीं उती तब तक हम अपने लोगों के मात्यों से रोह रोह होकर जानना चाहते हैं कि यहाँ कि जंथा की आम्राइ पिले हैं कि उनकी सोच क्या है कि वो कैसा सोच रहे हो क्या चाह रहे हुआ कि उसके विधान सवा में चुना होने जा रहा है इसमें खुस्वा समाज क्या पेक्षा की जा सकती है कुछ सीटा इनको चिनित की जाई हूं निश्ची थी जो जक्री लोग हैं जिनकी अपनी अपनी तयारी है जो जहां शेतर में हैं अकेले कुछ वहां समाज नहीं हर समाज के लोगों को बराबर का मौका दिया जाएगा बराबर की इस्सेदारी होगी चुकि कॉंग्रेस हमेशा से न्याइपरी और समको अफसर देने वालडगे पारटी नहीं है तो इस मौके में भी जो जहां उप्योगत होगा जहां फिट बैठेगा जहां जिसकी उप्योगीता होगी जहां जिसकी तैयारी होगी उसको मौका दिया जाएगे। ऐसा क्या कारण है कि सत्ता में बीजीपी पार्टी और बीजीपी कुछ लोग कांगरिस में समलेत हो रहे हैं तो क्या अच्छा ही दिख रही है कांगरिस में इस समय यह तो हमारे बघेल साब हैं आप बताएंगे आप से पूछे तो कि आप हमारे पुराने पिता जी के पुराने संबंध रहे हैं उनके सहयोगी भी रहे हैं साथ में काम किया है तो क्या अंतर है बीजीपी और कॉंग्रेस की नीती रीती में क्या विश्वास कॉंग्रेस के बाइनर में है वो आपको हमारे अनिवाहियल साब बताएंगे